हॉर्लिक्स और नेटवर्क 18 लेकर आए हैं मिशन पोषण भविष्य रोशन।
लेकिन मुकेश खन्ना, मैं सवाल सीधा रखता हूं, आतंकी हाफिज पर हमारे देश की सत्तारूढ़ पार्टी और सामने विपक्ष लामबंद हो गया है। मैं तो सरल सवाल पूछता हूं, विकास जरूरी है या हाफिज जरूरी, Hafiz Saeed जरूरी है? वो Hafiz Saeed जो कहते हैं मैं देश के प्रधानमंत्री की सांसें बंद कर दूंगा अगर इन्होंने पानी बंद करा तो। हमारे देश के चुनाव में हाफिज का क्या काम? मुकेश खन्ना जी, आवाज आ रही है आपको?
जी जी अभी आ रही आवाज़। मैं मैं ये आ, मुझे ये समझ में नहीं आ रही एक बात कि इन लोगों को ये बात क्यों नहीं समझ में आ रही कि हमारे देश का एक दुश्मन, हमारे देश की सुरक्षा का एक दुश्मन बाहर से अगर ये कहता है कि मैं हम अपने देश के प्रधानमंत्री का हम खून बहा देंगे, और यहाँ पर अगर वो किसी ने कहा कि ये भी मोदी जी के खिलाफ बोल रहा है और हमारा जो अपोजिशन है जो मन बना के बैठा हुआ है कि किसी भी तरह से मोदी जी को हराना है, चाहे गठबंधन हो चाहे महागठबंधन हो, चाहे किसी भी तरह से गले मिलकर बेशर्मी से मोदी जी को हराना है, अगर दोनों यही एक बात कर रहे हैं तो इसमें इसमें Sambit Patra ने ये क्या गलत कहा है? उन्होंने कहा ये दोनों ही चाहते हैं मोदी जी को हराना। विकास की बात बाद में आएगी, पहले इस बात के ऊपर भी तो आप बहस कीजिए कि उन्होंने क्या गलत कहा है।
नहीं नहीं, ये ये मुकेश खन्ना जी, ये आप कौन होते ये कहने वाले कि बेशर्मी से हम गले मिल रहे हैं आपस में?
कोई गलत नहीं कहा। ये क्यों Congress पार्टी के लोग क्यों उछल रहे हैं, क्यों उछल रहे हैं कि हमारे हमारे को क्यों मिला रहे हैं ऑफिस ऑफिस से नहीं मिला रहे हैं वो।
ये शर्म और बेशर्म का जो तकाजा है ये तय करने वाले मुकेश खन्ना कौन है, पहले ये बताइए ना। नहीं नहीं, मुकेश खन्ना जी, आप कह रहे बेशर्मी से सब गले मिल रहे हैं, तो शर्म से मिले या बेशर्मी से मिले, ये पहले सर्टिफिकेट मुकेश खन्ना से लेना पड़ेगा क्या?
मेरे को बोलने का हक आप कहां से छीन सकते हैं? मैं तकाजा नहीं है, मैं मुझे
नहीं नहीं, आप बताइए, आप बताइए कि आपने किस तरह से ये कहा।
आप मत लीजिए, मगर मैं दे रहा हूं आपको सर्टिफिकेट ना, आप मत लीजिए।
आप सारी विपक्षी पार्टियों को बेशर्म कह रहे हैं, आप भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, आप भारतीय जनता पार्टी को कवर फायर दे रहे हैं।
नहीं देखिए, मुझे लगता है वो भी अपनी राय रख रहे हैं।
ये मुझे एक बात बताइए, जिस जो
नहीं नहीं, पर यह बेशर्मी शब्द यूज करने का
नहीं ठीक है, ठीक है, चरण सिंह
अपोजिशन पार्टी अभी
मतलब क्या है?
सापरा,
तक आपस में झगड़ा
आप सारी
अब आपने अपनी बात कर
कर रही थी,
विपक्षी पार्टियों को किस तरह से बेशर्मी से गले मिल
ली, let him respond, let him respond Charan Singh Sapra.
बेशर्मी,
रहे ये शब्द कैसे यूज कर सकते हैं?
ठीक है, ठीक है, जवाब सुन लीजिए उनसे अब।
ये बेशर्मी नहीं है तो और क्या है? क्योंकि हुआ है बेशर्मी में, क्योंकि जो कुछ भी हो रहा है वो शर्म के बीच में नहीं है बात। जो पार्टियां आपस को एक दूसरे को गाली दे रही हैं वो आज देश के विकास के लिए बिजी चिंतित नहीं है, वो सिर्फ इस बात को चिंतित है कि मोदी जी को कैसे हराया जाए। ये अपोजिशन नहीं है, ये देश के लिए अपोजिशन नहीं हो रहा है, ये सिर्फ अपनी एक बात है कि मोदी जी को हराना है, इसके लिए चलो दुश्मनी भूल जाते हैं, आइए आपके सब शिकवे भूल जाते हैं, इस बार हाथ मिला लो, गले मिला लो, इस शख्स को हरा दो जो हमारे देश का प्रधानमंत्री है, उसके खिलाफ अगर आप सिर्फ देश देश है, देश का विकास एक तरफ है, मोदी जी भी एक तरफ है, मोदी जी ने जो कुछ भी किया है आप लोगों ने अभी तक कुछ भी नहीं किया है, और आप ये अपोजिशन पार्टी, वो अपोजिशन जो अपोजिशन कर रही थी आज एकजुट होकर आप हमला करती है, तो ये शर्मनाक नहीं है, बेशर्मी नहीं तो और क्या है ये?
सुनील यादव, सुनील यादव, ठीक है, सुनील यादव।
इसको आप क्या नाम देंगे? आप क्या नाम देंगे आप?